अगर आप UPPCS की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके laxmikant की किताब को पढ़ने में लगे समय को आधा कर सकता है। मैंने एक हमेशा से बात कही है आप लोगों से कि किसी भी एग्जाम की जब भी हम तैयारी करते हैं तो हम कितना पढ़ रहे हैं इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है कि हम क्या पढ़ रहे हैं। किसी भी चीज़ को पढ़ने से ज़्यादा ये ज़रूरी है कि आप कितना छोड़ रहे हैं। तो अगर आप एक जनरल सा एनालिसिस देखेंगे तो laxmikant की जो किताब है उसमें लगभग 80 चैप्टर हैं और अगर पेजेस की बात की जाए तो laxmikant की किताब में लगभग 600 से ज़्यादा पेज हैं। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आपको laxmikant किताब जो पॉलिटी की है उसमें से केवल आपको 40 चैप्टर पढ़ने हैं, इसके अलावा आपकी जो 600 पेज की किताब है वो बिल्कुल कंप्रेस होकर के 350 पेज या 300 पेज के आसपास आ जाए तो इससे आपका काफ़ी समय बच सकता है। और ये चीज़ें मैं बिल्कुल मैं हवा हवाई बात नहीं कर रहा हूँ। अगर आप में से किसी ने भी UPPCS के पहले एग्जाम दिए होंगे या एक दो बार पेपर दे चुका होगा और प्रीवियस ईयर जो पेपर्स हैं उनका उसने अच्छी तरीके से एनालिसिस किया होगा तो वो व्यक्ति इस बात को अच्छी तरीके से समझ पाएगा। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, मैं केवल बात UPPCS को ध्यान में रखते हुए कर रहा हूँ, किसी अदर स्टेट पीसीएस की बात नहीं कर रहा हूँ, ना ही मैं UPSC की बात कर रहा हूँ। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो laxmikant की पुस्तक में जो 80 चैप्टर हैं उसमें से 40 चैप्टर ऐसे हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है और ना ही उस पोर्शन से इस परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। प्रीवियस ईयर का पूरी तरीके से एनालिसिस करने के बाद ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और मैं इसके लिए पूरी तरीके से जिम्मेदार भी हूँ। तो मैं आपको बताऊंगा कि जो यूनिट हैं laxmikant की किताब में, जो यूनिट हैं वो यूनिट हैं लगभग 10 यूनिट हैं और 10 यूनिट में से कौन सी यूनिट ऐसी है जिसको आपको बार-बार पढ़ना है। मैं ये कहूँगा एक दो यूनिट मैं आपको ऐसी बताऊंगा इसमें से जिसको आपको कम से कम दो बार तीन बार तो पढ़ना ही है, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन लगभग 60 से 70% क्वेश्चन जो है वो वहीं से आते हैं। ठीक है, तो यूनिट बाय यूनिट और चैप्टर्स के नाम भी मैंने यहाँ पे लिखे हैं, वो मैं आपको बताता चलूंगा। और अगर आप laxmikant पढ़ रहे हैं तो मैं जिस तरीके से आपको बता रहा हूँ उसी तरीके से आप पढ़ते चलें, निश्चित रूप से आपका काफ़ी समय इसमें बच जाएगा और आपको इसमें लाभ भी मिलेगा, इसका बेनिफिट भी आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले जैसे यूनिट वन की बात करें तो यूनिट वन स्टार्ट होता है आपका पहले चैप्टर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से, यानी जो भारतीय संविधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि जहां से स्टार्ट होती है, जहां से जो जितने भी एक्ट या जितने भी अधिनियम बनाए गए उनको जब दो भागों में बांटा जाता है, चाहे वो क्राउन का शासन हो चाहे वो कंपनी का शासन हो, 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट है वहां से कहीं ना कहीं संविधान निर्माण का जो पौधा है वो नजर आता है, यहाँ से उगना स्टार्ट होता है, संविधान निर्माण के बीज यहाँ से हमको देखने को मिलते हैं। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और स्पेशली जैसे बात करी जाए पहली यूनिट की, तो पहली यूनिट को आप मैक्सिमम टाइम बार, जितनी बार आपको समय मिले उतनी बार आप पहली यूनिट को पढ़ें, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन आपके पहली यूनिट से मिल जाते हैं। फिर चाहे वो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हो, या फिर कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग की बात की जाए, संविधान निर्माण कैसे हुआ, संविधान सभा में कितने सदस्य थे, तो कौन-कौन से इसके अध्यक्ष थे, कौन-कौन से इसके मेंबर्स थे, वो सभी चीज़ें आपको पढ़नी है। यूनिट वन में मैंने बहुत ज़्यादा चीज़ें आपके लिए छोड़ी नहीं है। यूनिट वन में आपको सारा का सारा पढ़ना है, ठीक है, चाहे वो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग की बात करी जाए, या कॉन्स्टिट्यूशन के जो हमारे फीचर्स हैं, संविधान की जो विशेषताएं हैं, वो सारी आपको पढ़नी है। प्रियम्बल हो गया, प्रस्तावना, यूनियन इन एट्स टेरिटरी, केंद्र और उसके जो केंद्र राज्य क्षेत्र हैं या संघ शासित क्षेत्र हैं उनके बारे में आपको पूरा पढ़ना है। सिटीजनशिप आपको पूरी पढ़नी है, नागरिकता, ठीक है। इसके बाद में आपके फंडामेंटल राइट्स, ठीक है, मूल अधिकार, डीपीएसपी, राज्य के जो नीति निदेशक सिद्धांत होते हैं। इसके बाद में फंडामेंटल ड्यूटीज, आपके जो मौलिक कर्तव्य हैं। पहली यूनिट आपको पूरी पढ़नी है, इसमें से आपको कुछ भी स्किप नहीं करना है। इसके बाद में जैसे जैसे मैं आगे आपको यूनिट बाय यूनिट बताता चलूंगा कि इसमें से कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, वही चैप्टर आप पढ़ें केवल, ठीक है। यूनिट सेकंड में आता है आपका सेंट्रल स्टेट रिलेशंस। चाहें तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं और मैं साइड में हट जाऊंगा ये वीडियो खत्म करने के बाद में आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जो चैप्टर्स मैंने बताए हैं यहीं से सारा का सारा पेपर आपको मिलेगा, ठीक है। यानी 80 अध्याय जो है, 80 के 80 अध्यायों में अपना समय जो है वो आप खपत नहीं करनी है आपको। इसमें से केवल 40 चैप्टर ही आपको पढ़ने, आधी किताब आपको पढ़नी है laxmikant की, और आधी किताब को आप पढ़ लेते हैं, आप एक भी सिंगल क्वेश्चन जो है वो प्रीलिम्स में स्किप नहीं करेंगे, ये मैं आपको बता रहा हूँ। और ये विशेष रूप से एक चीज़ और आपको कहना देना चाहता हूँ कि ये जो है मैं मेंस के लिए नहीं बता रहा हूँ, ये मैं आपको केवल प्रीलिम्स के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए। तो यूनिट सेकेंड में केंद्र राज्य संबंध हो गए और इमरजेंसी प्रोविजंस, जो भी आपके आपातकालीन प्रावधान हैं, तो ये दो चैप्टर आपको पढ़ने हैं। यूनिट सेकंड में पांच अध्याय हैं, पांच में से आपको केवल दो चैप्टर पढ़ने हैं, ठीक है, बाकी के तीन चैप्टर्स आपके काम के बिल्कुल भी नहीं है। यूनिट थर्ड में देखेंगे तो यूनिट थर्ड थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसमें प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री आ जाएंगे यहाँ से, और इसके बाद में सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, ठीक है, केंद्रीय मंत्री परिषद जो होती है वो यहाँ से आपको देखनी है। फिर संसद और संसद से जुड़ी हुई जो कमेटी होती है, संसदीय समितियां जो होती हैं, उसको देख लीजिएगा। इसके बाद में सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के बाद में पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जिसको कहते हैं, जनहित याचिका, यहां से कभी-कभी प्रश्न आ जाता है। तो यूनिट थर्ड में से आपको ये चैप्टर पढ़ने हैं। इसके बाद में जब हम बढ़ेंगे यूनिट फोर की तरफ, यूनिट फोर में आपको गवर्नर यानी राज्यपाल, CM chief minister, state council, ठीक है, और इसके बाद में स्टेट लेजिस्लेचर, आपको जो राज्य की मंत्रिपरिषद होती है, इसके बाद में विधायिका वगैरह जो होती है वो आपको पढ़ लेना है। हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के बाद में आपको जो अधीनस्थ न्यायालय होते हैं, जिला न्यायालय वगैरह, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स जिनको कहते हैं, वो आपको यहाँ से पढ़ लेना है। तो ये सारी यूनिट वाइज जो चैप्टर हैं वो मैं आपको बताते चल रहा हूँ। इसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मैक्सिमम आपको किन जो यूनिट हैं या कौन से चैप्टर है उन पर ध्यान देना है, ठीक है। तो यूनिट चार में ये हो गए। यूनिट पाँच जो है ये दो ही चैप्टर हैं इसमें और दोनों के दोनों चैप्टर आपको पढ़ने हैं। और यहाँ से तो प्रश्न बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हर साल, ऐसा कोई साल नहीं है जिस साल यहाँ से प्रश्न आपका नहीं बना हो। ये लोकल गवर्नमेंट से संबंधित यूनिट है आपकी, स्थानीय स्वशासन जो होता है, यानी जो पंचायती राज वगैरह हम पढ़ते हैं या नगर निगम क्षेत्र जो होते हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। तो दो चैप्टर हैं, छोटे छोटे चैप्टर हैं, दोनों को यहाँ से पढ़ लेना है यूनिट फाइव में। यूनिट सिक्स में आपको कोई भी चैप्टर नहीं पढ़ना है, ठीक है। यूनिट सिक्स में आपको कोई चैप्टर नहीं पढ़ना है। इसमें आपको क्या करना है, जो यूनिट सिक्स है ये आपको बताती है यूनियन टेरिटरीज के बारे में, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में। इसके अलावा जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स एरिया हैं, अनुसूचित जनजातीय क्षेत्र जो हैं, उनसे संबंधित जो भी प्रोविजंस होते हैं, प्रावधान होते हैं, उनके बारे में ये यूनिट बताती है। तो इस वाले चैप्टर में आपको क्या करना है, केवल जो ये दोनों चैप्टर या यूनिट सिक्स में जो चैप्टर दे रखे हैं, इनमें laxmikant की बुक में जो समरीज दे रखी होती हैं, ठीक है, टेबल वगैरह जो दे रखी होती है, टेबल समरी दे रखी होती है, केवल उनको आपको देख लेना है, चैप्टर पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ से प्रश्न आया तो केवल आपको आर्टिकल वगैरह या अनुच्छेद या कोई प्रोविजन वगैरह पूछ सकता है, वो केवल टेबल्स में दे रखा है। यूनिट सेवन में नाम है आपके कॉन्स्टिट्यूशनली जो बॉडीज होती हैं, संवैधानिक जो निकाय हैं, ठीक है, जैसे आपका इलेक्शन कमीशन हो गया, निर्वाचन, ठीक है, और इसके बाद में आपका UPSC हो गया, स्टेट पीएससी हो गया आपका, यानी ये संघ लोक सेवा आयोग, ये राज्य लोक सेवा आयोग, ठीक है, वित्त आयोग हो गया यहाँ से आपका फाइनेंस कमीशन। इसके बाद में national commission for SC, ST और बीसी, ठीक है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए जो राष्ट्रीय आयोग होते हैं उनके बारे में बताया गया, यहाँ से भी प्रश्न आता है। आपका कैग हो गया, controller and auditor general of India, और इसके बाद में आपका एजी हो गया, ठीक है, महान्यायवादी, और इसके बाद में आपका राज्य का जो महाधिवक्ता होता है, एजी ऑफ द स्टेट. ये जो है टॉपिक आपको यूनिट सेवन में से पढ़ने हैं। यूनिट एट, इसमें जो है आपके ग्यारह चैप्टर हैं, देखिएगा यूनिट एट में आपके ग्यारह चैप्टर हैं। इन ग्यारह चैप्टर्स में से आपको केवल तीन अध्याय पढ़ने हैं। आठवें यूनिट की बात कर रहा हूं मैं, नीति आयोग आपको पढ़ना है, इसके बाद में ह्यूमन राइट कमीशन, ठीक है, और ह्यूमन राइट कमीशन जो केंद्रीय मानवाधिकार आयोग और राज्य मानवाधिकार आयोग, दो चैप्टर्स इसमें बटे हुए हैं। ह्यूमन राइट कमीशन की बात, एक सेंट्रल के लिए, ठीक है, और एक आपका स्टेट के लिए। इनसे संबंधित जो भी चीजें हैं उनको आप देख लीजिए। केवल ये तीन चैप्टर आपको यूनिट आठ में से पढ़ने हैं। यूनिट नौ जो है इसमें भी काफ़ी सारे चैप्टर हैं, तो इनमें से आपको केवल अड़सठ जो चैप्टर है, अड़सठवां अध्याय जो है, उसमें से केवल उसके आर्टिकल्स को देख लीजिएगा जो चैप्टर के पीछे दे रखे हैं यूनिट नाइन में से, ठीक है। यूनिट नाइन में से अड़सठवें अध्याय के जो आर्टिकल्स दे रखे हैं वो आपको पढ़ने हैं। इसके अलावा यूनिट नाइन में से आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है।
काफ़ी सारे चैप्टर्स हैं, इसमें से कोई चैप्टर आपको नहीं पढ़ना है, तो ये आप स्किप कर सकते हैं। इसके बाद में यूनिट 10 वो आपको पूरी छोड़ देनी है। यूनिट 10 आपके काम की नहीं है, ना ही वहाँ से आपके लिए प्रश्न बनता है। और लास्ट में आपको क्या करना है, जो परिशिष्ट है नीचे लास्ट में जब बुक आपकी खत्म होती है तो अपेंडिसेस दे रखी होती है वहाँ पे, तो कुछ तालिकाएँ दे रखी हैं। जैसे पहली तालिका आपकी जितने भी अनुच्छेद होते हैं संविधान के उनसे संबंधित है, कौन से अनुच्छेद में कौन कौन से प्रोविजन है। हालाँकि इसको आपकी सुविधा के लिए मैं जितने भी अनुच्छेद हैं संविधान के उन सारे अनुच्छेदों में से जो मुख्य मुख्य अनुच्छेद हैं जहां से प्रश्न पूछे जा सकते हैं या जो महत्वपूर्ण है परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से, उनकी समरी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा इसी चैनल पर, ठीक है। सेकंड वाला है, ये भी आपको देखना है, दूसरी वाली जो सूची है। तीसरी सूची आपको नहीं पढ़नी है। चौथी सूची में देखेंगे आप तो संविधान संशोधनों के बारे में दिया गया, अब तक जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुए हैं, अलग अलग जितने भी संविधान संशोधन हुए हैं उनकी सूची दे रखी है, कौन सा संविधान संशोधन कब हुआ था और कौन से संविधान संशोधन में कौन कौन से प्रावधान किए गए थे, कौन कौन से प्रोविजन उनमें बताए गए थे। इसकी समरी भी मैं आपको यहीं से प्रोवाइड करा दूंगा। छठवीं जो आपकी सूची है इसमें दे रखे हैं जितने भी आयोग वगैरह होते हैं उनके अध्यक्ष, ये थोड़ा सा आपको अपडेट करना पड़ेगा। आप अगर अपडेट न कर पाएँ तो जो वर्तमान समय में जितने भी आयोग हैं, प्रमुख जितने भी कार्यालय होते हैं उनके अध्यक्ष कौन-कौन से हैं उसके बारे में भी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये भी मैं आपको प्रोवाइड यहाँ से करा दूंगा। और लास्ट में एक चीज़ आपको जो स्वतः करनी है वो ये है कि आपके पास जो बुक होगी उसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस दे रखे हैं, ठीक है। हालांकि वो यूपीएससी के लिए दे रखे हैं, इसमें यूपीएससी या पीसीएस के भी कुछ क्वेश्चंस जो है इसमें डाले गए हैं। तो प्रीवियस ईयर के जितने भी एमसीक्यूज हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, वो आपको देख लेने हैं। और कुछ उसने प्रैक्टिस के लिए भी इसमें एमसीक्यूज डाले हुए हैं। दोनों तरह के बहुविकल्पी प्रश्न जो पिछली वर्षों में आए हैं और इसके साथ साथ बुक में जो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस दे रखे हैं उन सभी को आपको बहुत अच्छे तरीके से देख लेना है, ठीक है। तो ये जो मैंने आपको बताया है ये लगभग 40 अध्याय हैं, ठीक है। और मैं ये नहीं मान के चल रहा कि आप आज से ही तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आप सीरियस या गंभीर विद्यार्थी होंगे तो आप काफ़ी पहले से इसकी तैयारी करना आपने स्टार्ट कर दिया होगा। तो आपने, मैं मानता हूं कि आपने ये किताब पढ़ भी रखी होगी, लेकिन ये वीडियो बनाने का एक मेरा जो एम था, मोटिव था, वो यही था कि आप पूरी किताब को न पढ़ करके उसमें से आधा कर दें उसको, क्योंकि हमेशा से मेरा मानना रहा है कि आप जो है कितना पढ़ रहे हैं इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है कि आप क्या पढ़ रहे हैं, ठीक है। एग्जाम के ट्रेंड को देखते हुए क्वेश्चंस किस तरीके से लगातार कौन-कौन से पोर्शन से रेगुलरली पूछे जा रहे हैं, वो पोर्शंस अगर आप देखेंगे या आपने कभी पेपर दिया होगा या आपने कभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एनालिसिस किया होगा, तो आप मैं जो कह रहा हूँ उस चीज़ से रिलेट कर पाएंगे, आराम से उस चीज़ को समझ पाएंगे कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। अब ये जो है यूनिट वाइज मैंने आपको चैप्टर्स बता दिए। ये अगर इन चैप्टर्स को आप काउंट करेंगे तो ये पूरी बुक के चैप्टर्स का आधा पोर्शन हो जाता है। 80 अध्यायों में से ये केवल 40 अध्याय होते हैं और आपकी जो 600 पेज से ज़्यादा की किताब है वो लगभग 300 350 पेज के बीच में जो है कंप्रेस हो जाएगी। और उसके बाद में जब इनको अगर आप एक बार पढ़ लें, बहुत ज़्यादा समय इसमें नहीं लगेगा आपको, और इनको जब एक बार आप पढ़ लें तो उसके बाद में पेपर टाइम पर आपको कौन-कौन से ऐसे यूनिट हैं या कौन-कौन से ऐसे पोर्शन हैं उनको आपको बार-बार पढ़ना है।
मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि जितनी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, इतनी चीज़ों में से अगर आप पढ़ते हैं और इन्हीं चीज़ों को बार बार अगर रिवाइज करते हैं तो पॉलिटी में प्रीलिम्स में जो क्वेश्चंस आते हैं लगभग 25 के आसपास क्वेश्चंस रहता है पॉलिटी का, तो 25 में से एक आध दो क्वेश्चन ऐसा होता है जिसका किसी को नहीं पता होता और कहाँ से आ रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि 25 में से 25 आप कर पाएंगे, लेकिन एग्जाम को क्रैक करने का एक सिंपल सा फंडा ये होता है कि एग्जाम का 70 टू 80 परसेंट कहाँ से आ रहा है उसको आप जो है टारगेट करके चलें। तो 25 क्वेश्चन जो हैं, 25 क्वेश्चन में से 25 के 25 तो कोई नहीं कर पाता, क्योंकि हर कोर में या हर सब्जेक्ट में दो से तीन क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो सबके लिए नए होते हैं, बिल्कुल विचित्र टाइप के क्वेश्चन जो है आयोग पूछ लेता है। तो आप लगभग 20 से ज़्यादा प्रश्न अकेले, ये जो मैं बता रहा हूँ आपको, मतलब उसका जब 95% पोर्शन जो है पॉलिटी का वो यहाँ से आप कवर कर पाएंगे और इतना काफ़ी है आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए। अब इसमें से लास्ट टाइम पर आपको कौन-कौन से जो ऐसे यूनिट हैं जिनको आपको बार-बार पढ़ना है, पढ़ना तो ये जो सारा मैंने बताया आपको ये सारा पढ़ लेना है आपको एक दो बार। अब पेपर टाइम पे जैसे मान लीजिए आप रिवीजन कर रहे हैं, तो रिवीजन कर रहे हैं तो कौन-कौन से जो ऐसे पोर्शन है जिनको आपको ज़्यादा फोकस करना है, जहां से प्रश्न आने की लगातार संभावना बनी रहती है। तो पहली यूनिट को आप जितनी बार पढ़ सकें, जितनी बार पढ़ सकें, दो बार, चार बार, छः बार, दस बार, जितना बार आप इसमें एफर्ट डाल सकें, पहली यूनिट में एफर्ट डालिएगा, ठीक है। दूसरा यूनिट को अगर आप स्किप कर सकते हैं बाद में, ठीक है। पहली यूनिट को आपको जितनी बार पढ़ सकें आप, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन यहाँ से रखता है। मूल अधिकार हो गए आपके, डीपीएसपी हो गए, फंडामेंटल ड्यूटीज हो गई आपकी, ठीक है, प्रियम्बल हो गया, प्रस्तावना से प्रश्न आता है, ठीक है, संविधान के निर्माण से जुड़ी हुई जितनी भी समितियां हैं, कौन सी समिति का अध्यक्ष कौन था, ठीक है, संविधान निर्माण का हुआ, और जो भी प्रतीक हैं हमारे कब कब अपनाए गए, किस तरीके से काम किए गए, तो वो सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। हालांकि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से बहुत कम प्रश्न आता है, लेकिन ये पढ़ना इसलिए ज़रूरी है कि इसको नहीं पढ़ेंगे तो आप कॉन्स्टिट्यूशन को रिलेट नहीं कर पाएंगे किस तरीके से चीज़ें बनना स्टार्ट हुई थी। यूनिट सेकेंड पेपर टाइम पर आप स्किप कर सकते हैं। यूनिट थर्ड आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़नी है, ठीक है। मैं पेपर टाइम की बात कर रहा हूं, जब एक बार इसको आप पढ़ लें और पेपर देने जा रहे हैं, रिवीजन का टाइम आ गया है, रिवीजन के टाइम में आपको कौन-कौन सी यूनिट पर ज़्यादा फोकस करना है, यूनिट वन, यूनिट थर्ड, इसके बाद में आपको यहाँ से यूनिट फोर, ठीक है, यूनिट फाइव बहुत छोटा सा है ये वाला, और इसके बाद में आप इनको छोड़ दीजिएगा यूनिट सेवन को, यूनिट, यूनिट सिक्स और सेवन आप छोड़ सकते हैं, मैं पेपर टाइम की बात कर रहा हूँ, unit one, unit third, unit four, ठीक है, यूनिट फाइव और इसके बाद में आप यूनिट सेवन ये वाला, ठीक है, सिक्स को छोड़ दीजिएगा, पाँच, सात, चार, तीन और एक, ये यूनिट ऐसी हैं, इनको आपको पेपर टाइम पर यानी रिवीजन के टाइम पर बार-बार पढ़ना है। और लास्ट में ये वाला जो परिशिष्ट मैंने बताया था अपेंडिसेस, ये वाला, इसमें आर्टिकल जितने हैं उनको एक बार नज़र डाल के देखिएगा। और इसके बाद में आपका जो सेकंड और थर्ड, सेकंड और फोर्थ जो परिशिष्ट है इसको आपको पढ़ना है संशोधनों वाले को, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। laxmikant किताब की एक बहुत बड़ी खासियत मुझे लगती है कि बेशक मैंने आपको बताया कि आपको आर्टिकल्स एक बार देखने हैं, बेशक मैंने आपको बताया आपको संशोधन देखने हैं, लेकिन आप यकीन मानिए अगर आपने किताब पढ़ी होगी आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने ये किताब पढ़ रखी होगी। तो जब भी हम इस किताब को पढ़ते हैं तो ऐसा लगता नहीं है कि हमें संशोधनों को देखने की आवश्यकता है या हमको आर्टिकल्स को देखने की आवश्यकता है। जितने भी आर्टिकल्स से जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं या जितने भी संशोधनों से जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं, तो वो किताब ऐसी है कि आप पिछले चैप्टर को पढ़ेंगे और पिछले चैप्टर को पढ़ने के बाद में जब अगले चैप्टर की तरफ जाएंगे तो पिछली चीज़ें कनेक्ट होती रहती हैं। आपके जो पिछले तीन चार चैप्टर आप पढ़ करके आए हैं, पांचवें चैप्टर पर आ गए तो चीज़ें कनेक्ट होती रहती हैं, संशोधन रिपीट होते रहते हैं, आर्टिकल्स रिपीट होते रहते हैं। इस तरीके से इस किताब को डिज़ाइन किया गया है। तो मेरी पसंद जो है बहुत, मैं अपने पर्सनल तौर पर कहूँ तो मुझे ये बुक बहुत पसंद है और पढ़ने में काफ़ी ये इंटरेस्टिंग लगती है। ठीक है, तो पेपर टाइम पर आपको unit one, unit third, unit four, unit five और यूनिट सेवन, और इसके बाद में लास्ट में आकर के आपको क्या करना है, परिशिष्ट में जितनी भी सूची दे रखी है, तालिका दे रखी है, आर्टिकल्स, संशोधन, इसके अलावा जो प्रीवियस ईयर एमसीक्यू और प्रैक्टिस के लिए जितने भी एमसीक्यूज दे रखे हैं उनको आपको बार-बार पढ़ना है, बार-बार उनको देखना है। ठीक है, तो ये हो गया आज का सेशन। आशा करता हूँ ये चीज़ें आपके लिए एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। और दूसरी सूचना ये है कि मैंने वैसे आप आज के लिए आपसे कहा था कि आज से जो आपकी laxmikant book की जो समरी है, मैंने इसके नोट्स बना रखे हैं, अपने लिए शॉर्ट नोट्स जो बनाए हैं। मैंने इस किताब को तीन चार बार पढ़ा है और तीन चार बार पढ़ने के बाद में अपने रिवीजन के लिए जो मैंने रिवीजन नोट्स बनाए हैं वो मैं आपको यहाँ से प्रोवाइड कराऊंगा इसके, और एग्जाम से पहले पहले करा दूंगा। ज्योग्राफी मैं आपको लगभग कंप्लीट करा चुका हूँ, इलेवेंथ क्लास तक ज्योग्राफी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है NCERT वाली। ट्वेल्थ क्लास का जो है दो किताबें होती हैं ट्वेल्थ क्लास में NCERT की ज्योग्राफी की, दोनों किताबों को मर्ज करके मैंने कंबाइंड नोट्स बनाए हैं, क्योंकि आप देखेंगे ट्वेल्थ क्लास की जो ज्योग्राफी है, ट्वेल्थ क्लास की ज्योग्राफी में जो चैप्टर हैं वो एक दूसरे के सिमिलर हैं दोनों किताबों को। फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट को अगर देखेंगे तो दोनों में जो क्वेश्चंस हैं वो चैप्टर्स जो हैं वो सिमिलर दिखाई देते हैं। दोनों किताबों के चैप्टर्स को मर्ज करके मैंने सिंगल चैप्टर बनाते हुए ट्वेल्थ क्लास की ज्योग्राफी की बुक को अपने शॉर्ट नोट्स के रूप में मैंने उसको लिखा है और वो भी मैं आपको बहुत जल्दी यहाँ से प्रोवाइड कराने वाला हूँ। तो अपनी तैयारी जो है बहुत अच्छी रखिए और जो बुक लिस्ट मैंने आपको बताई थी, जो कि मेरी बुक लिस्ट है जिसे मैं फॉलो करता हूँ, उसी को आप बार बार रिवीजन करते रहिए। सोर्सेस ज़्यादा मत बनाइए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कहीं से भी आप पढ़िए, मैं कोई कोचिंग संस्थान या कोई इंस्टीट्यूट नहीं चलाता हूँ। मैं आपकी ही तरह एक एस्पिरेंट हूँ और आपकी तरह ही अपनी तैयारी में लगा रहता हूँ। अपनी जॉब के साथ साथ जब भी समय मिलता है वो मैं अपनी तैयारी में लगाता हूँ और जब भी टाइम उसमें से भी बच पाता है तो आपके लिए कुछ यहाँ से चीज़ें जो ज़रूरी हो सकती हैं आपके एग्ज़ाम के लिए बेनिफिशियल हो सकती हैं, वो मैं यहाँ से समय समय पर आपको प्रोवाइड कराता रहता हूँ। ठीक है, तो यहाँ से जो भी मिल रहा है मटेरियल आपको, उसको भी आप देखते रहिए। वो आपके विवेक पर निर्भर है कि आप यहाँ से उसको अपने लिए कितना लाभदायक पाते हैं। बाकी आप जहाँ से भी पढ़ रहे हैं, जिस कोचिंग से भी पढ़ रहे हैं, जिस फ्री मटेरियल को भी फॉलो कर रहे हैं, उसी पर आप बिल्कुल बने रहिए। ज़्यादा सोर्सेस का इस्तेमाल मत कीजिए, हज़ारों ढेरों किताबें इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं है। एग्ज़ाम के लिए जो आपका आपने पहले ही क्लियर कर रखा होगा, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि गंभीर विद्यार्थी, गंभीर विद्यार्थी कौन सा होता है, उसको पता होता है कि इसके अलावा उसको कुछ नहीं पढ़ना है।
उसने पहले ही फिक्स कर लिया है, सिलेबस को समझा है, पूरे सिलेबस को समझते हुए उसने अपनी बुक लिस्ट डिजाइन की है, उसने अपनी बुक लिस्ट बनाई है कि मुझे मेरा सिलेबस इन सारी बुक्स से कंप्लीट हो रहा है तो मुझे इसके अलावा कोई दूसरे सोर्स की तरफ जाना ही नहीं है। और यकीन मानिए जो इस चीज़ पर रहता है, इस चीज़ पर टिका रहता है कि मुझे इस मटेरियल के अलावा कुछ भी फॉलो नहीं करना है, सिलेक्शन उसी का होता है। ठीक है, आप चाहे ढेरों किताबें इकट्ठा कर लीजिए, आप चाहे मार्केट में जाके रोज एक गट्ठर किताबों का ले आइए, उससे कभी सिलेक्शन आपका नहीं होगा। ठीक है, तो समय समय पर जो है इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस एग्जाम के रिगार्डिंग आपको आपसे मिलती रहेगी और जो भी स्टडी मटेरियल यहाँ से संभव हो पाएगा मैं समय समय पर आपको यहाँ से प्रोवाइड करता रहूँगा। laxmikant की बुक मैंने आपको बताया 600 पेज में से लगभग 300 पेज ही आपको पढ़ने हैं, 80 चैप्टर में से 40 चैप्टर ही आपको पढ़ने हैं और इतना आप पढ़ लेंगे तो पॉलिटी का पोर्शन आपका 100% कवर हो जाएगा। बाकी मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।